कर देखते हैं तो चलिए देखते हैं क्या क्या टॉपिक्स हम लोग रोलिंग उनिट में कवर करेंगे सबसे पहले हम लोग टाइपस ऑफ रोलिंग ऑपरेशन्स और कौन-कौन से materials यूज होते हैं वो देखिएंगे उसके बाद हम लोग hot rolling process और cold rolling process पढेंगे then we will see advantages and disadvantages of rolling and applications उसके बाद हम लोग hot rolling और cold rolling का एक comparison देखãyएंगे फिर कौन-कौन सा mechanism involved होता है rolling operation में rolling processes में उसको देखिएंगे उसके बाद कौन-कौन से आरेंजमेंट्स होते हैं हमारे rolling process में उन्हें देखेंगे कौन-कौन से important formulas होते हैं जिन्हें हम numericals में use करते हैं और last में हम लोग rolling defects देखेंगे उसके साथ साथ finally rolling numericals देखेंगे तो चलिए start करते हैं आज की class में हम लोग basics of rolling करते हैं